दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप? दोस्तों मैं बहुत अच्छे अच्छे आपको नुस्खे बताया करता हूँ और जो लोग बड़े एतबार करके मेरे नुस्खों को आजमाता है उसकी तो वैसे ही कायाकल्प हो जाती है, बीमारी छूमंतर हो जाती है। लेकिन कुछ लोग कहते हैं हमने दो दिन खाया, एक दिन खाया। कई लोग तो ऐसे होते हैं, बाबा हमने तो बीस दिन खाया। मैं उनसे फिर पूछ लिया करता हूँ, मैं भी तो पता करता हूँ ना कि खाया या नहीं खाया, भाई कौन सा नुस्खा खाया और उसमें क्या क्या चीज़ लिया। तब हकलाने लग जाते हैं क्योंकि उनको पता ही नहीं होता, खाया ही नहीं होता, और फिर भी वो झूठ बोल के कह देते हैं हमने खा लिया। ऐसा नहीं करना है। आप खाओगे तो अपने शरीर के लिए खाओगे और अपने शरीर में ताकत भरोगे और बीमारियों से दूर हो जाओगे। तो आपको ऐसे ही नहीं बोल देना है, कम से कम आपको 15-20 दिन नुस्खा करने के बाद में फिर आपको देखना है कि आपके कितना परसेंट आप ठीक हो रहे हो, आपके कितना परसेंट असर कर रहा है, फिर मेरे से आप बात कर सकते हैं। तो आज मैं आपको ऐसे लड्डू बता रहा हूं जो आपके कायाकल्प कर देंगे। यानी कायाकल्प का मतलब होता है, आप जानते ही हैं, इस शरीर को बुढ़ापे से वापस जवानी की तरफ ले आना, इसके रोम रोम में ताकत भर देगा, ऐसा नुस्खा आपको बता रहा हूं। शेर जैसी आपके अंदर ताकत आ जाएगी और बिल्ली जैसी आप में फुर्ती आ जाएगी। आप अपने आप को फिर से जवान समझना शुरू कर दोगे। समझना नहीं, वास्तव में आप जवान हो जाओगे। आपका दिमाग बहुत तेज हो जाएगा। बुढ़ापे में सबसे पहला यही होता है कि भूलने की बीमारी लग जाती है उसको। दिमाग दोबारा से तेज हो जाएगी, आंखों की रोशनी बहुत जल्दी तेज हो जाएगी, चेहरे के ऊपर जो झुर्रियाँ पड़ रही है ये झुर्रियाँ आपकी दूर हो जाएगी, खून की कमी यानी एनीमिया रोग आपका दूर हो जाएगा, जोड़ों का दर्द है ये भी दूर हो जाएगी, कहीं भी आपके दर्द हो रहा है सब दूर हो जाएगा, मर्दाना ताकत आएगी आपके अंदर। आप करके देखना मेरे नुस्खों को, कितने आप वापस आप कहेंगे कि वास्तव में बाबा ने कायाकल्प नुस्खा मुझे बताया है। करना आपको बताए पड़ेगा, बता मैं रहा हूँगा, आप ध्यान से सुनिएगा, स्किप मत करिए। ये वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है। इस नुस्खे से आपको नींद बहुत अच्छी आएगी और जब नींद अच्छी आएगी तो ये मानिए कि आपकी बीमारियां स्वतः ही भाग जाती है। रोगी को कभी नींद नहीं आती है।
इससे आपकी कब्ज दूर होगी और आपकी भूख बढ़ेगी और इतनी ताकत आएगी आपके अंदर कि आप बुढ़ापे को भूल जाओगे और अपने आप को वापस जवान समझना शुरू कर दोगे। ऐसा नुस्खा बताने जा रहा हूँ, आप मेरा नुस्खा कागज़ पे लिख लीजिए और जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे आप कर लीजिए और फिर देखिए आपके अंदर ताकत का खजाना किस प्रकार पैदा होता है। आपको क्या करना है, अखरोट लेना है, 250 ग्राम अखरोट ले लो बाजार से, पंसारी की दुकान पे, ग्रोसरी की यानी आपको किराना की दुकान पे मिल जाएगा। आप अखरोट ले आओ 250 ग्राम। आपको 150 ग्राम सफ़ेद तिल लेने हैं, सेसमे सीड होते हैं, आप सफ़ेद तिल ले लेने हैं और 100 ग्राम काले तिल ले लेने हैं। काले तिल 100 ग्राम और सफ़ेद तिल 150 ग्राम। और जो मखाने आते हैं, फूल मखाना, जो हम खीर में ज़्यादातर डाला करते हैं, फूल मखाना, वो मखाने आपको लेने हैं, वो भी आपको 250 ग्राम ही लेने हैं। अब आपको क्या करना है कि ये आप बाजार से ले आओगे और आपको क्या करना है कि इन सब चीज़ों को लाकर और साथ में एक चीज़ आपको और बताना भूल गया मैं, सॉरी कहूँगा, चिरौंजी आपको 250 ग्राम लाना है। चिरौंजी मैं यहाँ आपको लिख दूंगा एक एक चीज़, आप एक एक चीज़ को ध्यान से पढ़ते हुए नोट कर लेना। 250 ग्राम चिरौंजी लानी है। तो मैंने आपको बताया अखरोट और चिरौंजी को छोड़कर जो सफ़ेद तिल है, काले तिल है या मखाने हैं, इन तीनों को आप कढ़ाई में रोस्ट कर लेना। दो दो चम्मच घी डालते हुए हर चीज़ में दो चम्मच घी डाल के रोस्ट कर लेना, दो चम्मच घी डालना और रोस्ट कर लेना और इनको अच्छी तरह से रोस्ट कर लेना। तिल भी आपके पक जाने चाहिए और फूल मखाना भी हाथ से तोड़ोगे तो वो एकदम से आटे की तरह यूं भुर जाना चाहिए, तब वो पक जाएंगे। अब आप इनको लेकर अलग-अलग सभी चीज़ को दरदरा पीसते हुए मिक्सी में और सबका पाउडर बना लेंगे। अब आपको बड़ी थाली या परात में इन सब को मिला के अब आपको लेना है घी गाय का। ये डिब्बे का घी नहीं लेना, डिब्बे का मैं नहीं बोलता, मैं बोलता हूँ गाय का घी। गाय का घी जिंदगी में किसी को भी किसी भी बीमारी से पीड़ित व्यक्ति को नुकसान नहीं करेगा। तो आपको लेना है गाय का घी।
अब कई कहते हैं बाबा गाय का घी नहीं मिलता। अरे क्विंटलों के क्विंटल मिलते हैं, बहुत सी जगह ऐसी है, आप घर से बाहर निकलिए, आप घर से मार्केट तक जाएंगे तो वही डिब्बे वाला घी मिलेगा आपको, गाय का घी नहीं मिलेगा। इसके लिए थोड़ा दूर जाना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, टाइम निकालना पड़ता है। तो आप गाय का घी लेना है आपको, और वो लेना है साढ़े सात सौ ग्राम से एक किलो के बीच में। एक किलो भी ले सकते हैं, साढ़े सात सौ ग्राम भी ले सकते हैं। अब जितना आपने जितना आपने ये सामान लिया है, जितना आपने इन चीज़ों को सबको कूटकर परात में डाला है, उन सब चीज़ों को के साथ में घी मिला के और अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। घी में सभी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद में आपको क्या करना है, कढ़ाई के अंदर एक किलो गुड़ डालना है। गुड़ एक किलो गुड़ डालना है और उस गुड़ को गर्म करना है हल्की आंच के ऊपर। वो पिघलता जाएगा और रबड़ी की तरह जब बन जाए तब ये सारे आइटम उसके अंदर मिला देना है और गुड़ को इतना अच्छी तरह से मिला देना है कि दाने दाने के वो गुड़ लग जाए। बहुत अच्छी तरह से चलाते हुए इन सब चीज़ों को मिला देना है और फिर नीचे उतार लेना है। नीचे उतार के हल्का हल्का गर्म रहे, जब हमारे हाथ को गर्म लगे लेकिन हाथ जले नहीं, इतना गर्म रहे, ठंडा नहीं होने देना है, हल्का हल्का गर्म रहे। उस टाइम अपने हाथों को थोड़ा सा घी लगा के अच्छी तरह चुपड़ लेना और चुपड़ के और फिर इच्छा के अनुसार 100-100 ग्राम के यूं लड्डू बना लेना अच्छी तरह से। 100 ग्राम के 50 ग्राम के भी बना सकते हैं, बाकी 100-100 ग्राम के आप लड्डू बना लेना। बहुत बढ़िया आपके लड्डू बनेंगे। लड्डू बना के अच्छी तरह से इनको रख देना और एक लड्डू रोजाना सुबह उठते ही एक लड्डू खा लेना और ऊपर से एक गिलास दूध पी लेना है। मैंने ये जितना नुस्खा बताया है वो जितने दिनों में आप खाओगे उतने दिनों के अंदर अंदर आपके अंदर शेर जैसी शक्ति आ जाएगी। इस नुस्खे को करके देखना। इस नुस्खे का नाम भी कायाकल्प नुस्खा है और बहुत से लोगों को मैंने मेरे हाथ से बना के दिया था कभी पुराने टाइम में, और उन लोगों को जो खटिया पकड़ चुके थे कमजोरी से, बीमारी से नहीं, कमजोरी से जो खटिया पकड़ चुके थे तो वो दौड़ने लग गए थे, खेतों में काम करने लग गए थे। ऐसे ऐसे मैंने लोगों को इस नुस्खे को आजमा के देखा है उन लोगों पे। आप भी आजमाना इन नुस्खे को, इसको करके देखना और फिर मेरे को कमेंट के अंदर बताना कि आपको कितना लाभ हुआ है और कितने बलिष्ठ बन गए हैं। शेर जैसी आपके अंदर फुर्ती आ जाएगी और जो बीमारियां मैंने बताई है वो स्वतः ही दूर हो जाएगी। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।